मदर्सा बोर्ड में है उनको तन्खा दो तो ना सेंटरल मोडी गवर्मेंट डे रही है ना यूगी गवर्मेंट तन्खा दे रही है उनको महाँ जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं यह प्राइवेट मदर्से हैं आप क्यों सर्वे करेंगे आपका मकसद एक हरास करना मुसल्मानो मदर्से जो है वो मदर्सा बोर्ड के तरह रेकनाईज नहीं है यह प्राइवेट मदर्से हैं जिनको स्टेट गवर्मेंट या सरकार कुछ एड नहीं देती है ना उनकी सर्टिफिकेट रेकनाईज करती है तो वो अगर खुद अपने मदर्से खोल कर चला रहे हैं जैसे द ना सरकार से कुछ लेना देना है, ना सरकार उनको कुछ फंडिंग करती है। हैं जो मदरसा बोर्ट के तरे रिकंद है, वो सरकार से उसका तालوق है, यह क्यों सर्वे क्यों किरा रहा है? मैं अगर मदरसा खोलता हूँ, तो अपने इस्लामिक तोर तरीखे उनको सिकाने के लिए इसलामी फिक्ष सिकाने के लिए उनको मौलाना बनाने के लिए मुफ्ती बनाने के लिए और स्टेट गवर्मेंट से तालुक ही नहीं है और सम्विधान के आर्टिकल 30 के तहट मुझे एक फंडमेंटल राइट हासल है कि मैं अपने मदरसे खोलूँ अपने पसंद के एजूकेशन इंस्टूट को लूँ इसमें सरकार क्यों मदाखलत करेगी आप सर्वे क्यों करना चाहरे हैं आपको इससे लेना देना क्या है कि आप उनकी तंखा दे रहे हैं जो जो मदरसा बोर्ट के तहर्त मदरसे हैं उनकी मदरसे प्राइवेट मदरसे हैं अनेड़ेट मदरसे हैं और आर्टिकल थटी के तहरे हैं जिसको खायम किया गया है तो स्टेट गॉवर्मेंट क्यों सर्वे करा रही है आपको लेना देना क्या है अब आप एक और जारी कर दीजिए आ कि आप आप मुसल्मान मत रहिए नमाज मत पड़िया और जारी कर दीजिए वही करना चाह रही है यह सर्वे नहीं है बलके छोटा इनारसी है यह क्यों रेगुलराइज करें गया रेगुलराइज करेंगे आप जो मदर से मदर्सा बोड के तेहे उत्तरपरदेश में वह आपके रिकॉर्ड है यह जो प्रैवेट मदर्से हैं जो मदरसा बोट से रिकनाइज नहीं है जो आर्टिकल 30 के तरह उनको राइट है आप क्यों करेंगे सर्वे उनका आपको क्या राइट है करने का क्यों करेंगे आप नहीं आप क्यों जानकारी करेंगे आप क्या आपके सामें आपके सामें मदरसे चल रहे हैं, आप क्यों शक करते हैं उन मदरसों को? आपके दिमाग में बात बैठी विये शक करना, आपके कल एक और आप इस सर्वे करके बोलीगे नहीं, यहां पर नमाज नहीं पड़ो मदरसे में, आप करें कहींगे नहीं, खुरान मत पड़ो, अरे पर एक और जारी कर दो ना, बोल दो तुम, सब गोल दो कहें मुसलमान नह जो भारत के सम्विधान के आर्टिकल 30 के तहद मुझे खोलने का पूरे अक्तियार आसिल है, आप उसमें इंटर्फियर नहीं हो सकते, आपको कोई राइटनी सरकार को इंटर्फियर करने का उसमें, आप क्यों करेंगे, क्या पैसे ले रहे, क्या आप से कुछ ले रहे कर र अले, इतनी बेशर्मी से कह रहे हैं कि हम आजादी के 75 साल का अमरे तो सब बना रहे हैं, जो यही मदर्सों ने इस मुल्क को आजाद करवाया, आज आप उनको शक्की निगाओं से देख रहे हैं, यह आप खराज अखिदत पेश कर रहे होमेश पेश कर रहे हैं, उन मुझ सुनिए, सुनिए, आपको जूड बोला जा रहा है, सच्चा ही यह है कि जो मदर्सा एजूकेशन बोर्ट के तरह मदर्से हैं, जिसमें पंडिट लोग महाँ पर मैट्स और साइंस पढ़ाते हैं, कभी जाकर घाजियाबाद में इंटर्वी लीजिए, दो दो सा से तनखा नहीं मिल रहे हैं लोगों को, दो दो सा तनखा नहीं मिल रहे हैं लोगों को, तनखा नहीं दे रहे हैं आप, वो तनखा क्यों नहीं दे रहे हैं, आप ये प्राइवेट मदर्सों पे आप आगए, जो मदर्सा बोर्ट तालुख ही नहीं है, अरे जो मदर्सा बोर्ड में ह एए उनको तनका तो दो तो तो ना सेंटरल मोडी गवर्मेंट डे रही है ना योगी गवर्मेंट तनका दे रही है उनको वहाँ जो टीचस पड़ा रहे हैं ये प्राइवेट मदर से आप क्यों सर्वे करेंगे आपका मकसद एक हरास करना मुसल्मानों के इसलाम को बदनाम करना जो आप नफरत करते हैं कल आप और्डर पास कर दो ना भई खुरान नहीं मत पड़ो नमाज मत पड़ो यही करना चाहरे आप आपका मकसद यही है